पैसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, Money9 के पसंदीदा कार्यक्रम Money Central में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ विपुल सिंह। हर रोज की तरह हम हाजिर हैं आपकी जेब से जुड़ी, देश की अर्थव्यवस्था से जुड़ी हुई तमाम महत्वपूर्ण खबरें लेकर के, और उन खबरों का हमारे आपके जीवन पर, हमारे आपके जेब पर किस तरीके का असर पड़ेगा, उसका विश्लेषण करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Money9 के एग्जीक्यूटिव एडिटर शुभम शंखधर। शुभम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत शुक्रिया विपुल आपका।
चलिए तो कार्यक्रम का आगाज करते हैं, शुरुआत करते हैं और सबसे पहले नजर डालते हैं कि आखिर में वो कौन से विषय हैं जिस पर हम विशेष तौर पे तवज्जो देंगे। तो आइए नजर डालते हैं ऑन the show पर। सबसे पहले बात करेंगे महंगा होगा खाने का तेल। जी हाँ, लगातार महंगाई को लेकर के हम अपडेट आपको देते रहते हैं। अब खाने के तेल को लेकर क्या कुछ अपडेट है, थोड़ी देर में चर्चा होगी। आरएल की डील को cci की मंजूरी मिल गई है। जी हाँ, क्या है इसके मायने और किस तरीके से आपके टीवी देखने का तरीका बदलेगा, इस पर भी हम बातचीत करेंगे। मर्चेंट बैंकर्स के लिए बदलेंगे नियम, क्या है वो बदलाव, करेंगे थोड़ी ही देर में विस्तारपूर्वक चर्चा। रोजगार बढ़ाने के लिए आ रही है नई स्कीम, सरकार का फोकस लगातार अब जो है रोजगार को लेकर के बना हुआ है। क्या कुछ नई अपडेट्स हैं, डिटेल में होगी बातचीत। एसएमई के ipo पर SEBI की है टेढ़ी नजर। जी हाँ, यहाँ पर हुआ है बड़ा डेवलपमेंट और क्या वो डेवलपमेंट हुआ है इस पर हम डिटेल में बातचीत करेंगे। दिलचस्प किस्सा है, तो ये जो है विश्लेषण जो है वो आप देखिएगा अवश्य। और आखिर में कैसे चल रहा था सिम से फर्जीवाड़ा, इस पर भी करेंगे हम विस्तारपूर्वक बातचीत। लेकिन शुरुआत करेंगे हम महंगाई की खबर के साथ और खाद्य तेल से जुड़ी हुई खबर के साथ। खाद्य तेल उत्पादन में भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए नीति आयोग ने खाद्य तेलों पर आयात शुल्क बढ़ाने के साथ ही क्रूड और रिफाइंड ऑयल के बीच पर्याप्त ड्यूटी कैप बनाने का सुझाव दिया है। इसके अलावा आयोग ने किसानों को प्रोत्साहन देने की भी बात की है। आयोग ने देश में ऑयल सीड के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए बहुआयामी रणनीति के हिस्से के रूप में क्लस्टर आधारित सीड हब बनाने, bio fortified oil seed variety को बढ़ावा देने, नई टेक्नोलॉजी को अपनाने और प्रोसेसिंग व रिफाइनिंग के जरिए वैल्यू एडिशन करने का भी प्रस्ताव दिया है। जो तमाम प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद ये मान के चलें क्या कि अभी खाने के तेल की महंगाई वो और ज़्यादा महंगी होती हुई दिखाई देगी, खासतौर से जबकि त्योहारी सीजन सर पर है।
जी देखिए, खाद्य तेल की महंगाई तो जो बढ़ेगी त्योहारी सीजन में मांग की वजह से बढ़ेगी, लेकिन ये जो नीति आयोग का पेपर है या जो ये पूरी कोशिश है ये बहुत दूरगामी लक्ष्यों को केंद्रित कर कर लाया गया है। इसमें ये कहा गया है कि भारत को पूरी तरीके से आत्मनिर्भर बनना है कम से कम खाद्य तेलों के मामले में। अभी भारत अपनी ज़रूरत का करीब करीब 55 से 60 फीसद तेल बाहर से आयात करता है और 40 से 45 फीसद तेल ही ऐसा है जो हम अपने जितनी हमारा कंजम्पशन है डोमेस्टिक उसका हम पैदा कर पाते हैं। अब ये वो समय है, ये ठीक वो समय है जब ऑयल सीड की जो सोइंग है, जो फसल वर्ष है वो शुरू हो रहा है। नवंबर से अक्टूबर तक का ये फसल वर्ष होता है। सोयाबीन की फसल धीरे धीरे आने लगी है और नई ऑयल सीड की सोइंग का समय अब शुरू हो रहा है। इससे ठीक पहले नीति आयोग का ये पेपर आना और इससे पहले सरकार का ये कहना कि इंपोर्ट ड्यूटी को बढ़ाया जा सकता है। ये पूरी एक कोशिश इस तरीके की है कि किस तरीके से किसानों को जागरूक किया जाए इस ओर कि वो कैसे ज़्यादा से ज़्यादा ऑयल सीड में काम करें, ज़्यादा से ज़्यादा उसका प्रोडक्शन करें। देखने की बात यह है यहाँ पर कि नीति आयोग ने साथ साथ अच्छी वैरायटी लाई जाए, अच्छे तरीके से इसका उत्पादन किया जाए, इस पर भी जोर दिया है। लेकिन हाँ, ये कौड़ी अभी थोड़ी दूर की लगती है।
जी, इस बीच सरकार ने छह दशक पुराने प्रतिबंध को खत्म करते हुए घरेलू बाजार में रॉ शुगर को बेचने की अनुमति देने का प्रस्ताव रखा है। सरकार का ये कदम पिछले 60 साल से भी ज़्यादा समय से लागू उस प्रतिबंध को खत्म कर देगा जो घरेलू बाजार में रॉ शुगर की बिक्री को रोकता है। शुगर प्रोडक्शन प्रोसेस में टेक्नोलॉजिकल प्रगति को देखते हुए सरकार ने रॉ शुगर पर लगे दशकों पुराने इस प्रतिबंध को अब खत्म करने का फैसला किया है। आ, शुगर इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ी राहत की खबर है, खासतौर से बहुत लंबे समय से इंडस्ट्री की तरफ से डिमांड की जा रही थी। कैसे इसका स्वरूप शुगर का बाजार बदलता हुआ दिखाई देगा और कैसे चीनी के सेक्टर में क्या इसे एक नए बदलाव के तौर पर देखा जाए इसे?
जी बिल्कुल, ये जो प्रपोजल है, ये जो ड्राफ्ट शुगर कंट्रोल ऑर्डर है 2024, उसी का एक प्रपोजल ये है। और अब तक इस शुगर का जो भी इस्तेमाल था, जो भी प्रोडक्शन किया जाता था, वो एक्सपोर्ट के लिए कहा किया जाता था। लेकिन अब ये कहा गया है कि इसका इसकी जो बिक्री है वो घरेलू बाजार में भी शुरू होगी। इंडस्ट्री के लिए निश्चित तौर पर ये एक बहुत अच्छी बात है, एक सकारात्मक संकेत है, इंडस्ट्री के लिए ये अच्छा माना जा रहा है। जबकि ये जो शुगर है ये कौन सी, ये रॉ शुगर है जिसको पूरी तरीके से प्यूरिफाई नहीं किया जाता है, छियानवे साढ़े छियानवे फीसद तक प्यूरिफाई होती है। इसमें कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो चीनी के साथ साथ और जो चीज़ें होती हैं उस पर उसका भी हिस्सा होता है। तो इससे पहले इस तरीके की जो शुगर थी वो मिल्स केवल एक्सपोर्ट के लिए प्रोड्यूस करती थी, इनका एक्सपोर्ट होता था। लेकिन अब अगर घरेलू बाजार भी इसे मिलेगा तो सीधी सी बात है इसकी मांग बढ़ेगी, इंडस्ट्री के लिए अच्छा है। छोटी मिल्स को अभी इससे दूर रखा गया है। एक चीज़ और यहाँ पर ये समझना जरूरी है कि इसका असर गुड़ और जो अन्य चीज़ें हैं शुगर केन से बनने वाली, उन पर भी इसका असर पड़ सकता है।
चलिए, तो चीनी उद्योग के लिए एक अच्छी खबर यहाँ पर निकल करके आती हुई। लेकिन इस बीच भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने देश की सबसे बड़ी मीडिया कंपनी के बनने का रास्ता साफ कर दिया है। CCI ने रिलायंस इंडस्ट्रीज और walt disney की मीडिया इकाइयों के विलय को अपनी मंजूरी दे दी है। आयोग ने इस विलय को कुछ शर्तों के साथ मंजूरी दी है। इस विलय से सत्तर हजार करोड़ रुपए से अधिक मूल्य वाली देश की सबसे बड़ी मीडिया कंपनी अस्तित्व में आएगी। रिलायंस इंडस्ट्रीज की मीडिया कंपनी वायाकॉम एटीन और walt disney की मीडिया कंपनी स्टार इंडिया के विलय की घोषणा इस साल की शुरुआत में हुई थी। रिलायंस के चेयरमैन mukesh ambani की पत्नी नीता अंबानी इस कंपनी की बागडोर संभालेंगी। डिज्नी के पूर्व शीर्ष अधिकारी उदय शंकर इसके वाइस चेयरमैन होंगे। मीडिया इंडस्ट्री का चेहरा किस तरीके से बदलता हुआ दिखाई देगा? बहुत लोगों का कि कोई ये आशंका थी कि एक तरीके से यहाँ पर मोनोपोली होती हुई दिखाई देगी, कुछ एक क्षेत्र ऐसे हैं, कैसे देख रहे हैं एक बड़ा परिवर्तन मीडिया क्षेत्र के अंदर होने जा रहा है?
जी देखिए, जो पूरी कंपनी बनेगी उसमें करीब छत्तीस दशमलव आठ फीसद हिस्सा डिज्नी का होगा, सोलह दशमलव तीन फीसद हिस्सा रिलायंस का होगा और वाईकॉम एटीन बचा हुआ छियालीस दशमलव आठ फीसद हिस्सा रखेगी। रिलायंस तिरसठ परसेंट करीब स्टेक रखेगी क्योंकि वाईकॉम 18 और रिलायंस मिलाकर करीब करीब तिरसठ परसेंट हिस्सा रख रहे हैं और ये जो मर्ज एंटिटी होगी उस पर सीधी सी बात है उसका ही कब्जा होगा। डिज्नी इंडिया का जो कारोबार है वो वाईकॉम के साथ, वाईकॉम 18 का जो कारोबार है वो डिज्नी इंडिया का जो कारोबार है स्टार नाम से उसके साथ मर्ज कर दिया जाएगा। समझने की बात यह है, जो पूरी चिंता थी वो इस बात की थी कि जो क्रिकेट का बाजार है वो किस तरह पूरी तरीके से मोनोपोली हो जाएगा, लेकिन इस फैसले को जब मंजूरी दी गई तो उसके साथ साथ दो बातें कही गई। एक तो ये कि अपनी बास्केट से कुछ चैनल्स का ये लोग डाइवेस्टमेंट करेंगे, आ, इस आ, एक तो ये किया जाएगा और साथ साथ दूसरा काम जो किया जाएगा वो ये किया जाएगा जो प्राइसिंग है उस पर भी एक कैपिंग लगाई जाएगी, उस पर भी प्राइसिंग को इस तरह रखा जाएगा कि बाजार में एक तरीके से मोनोपोली क्रिएट ना हो जाए, दूसरे प्लेयर्स को इत, इतनी दिक्कत ना हो। तो पूरा जो मामला था वो ये था कि एक तो पूरा बाजार और दूसरा प्राइसिंग, जब आप एकाधिकार कर लेंगे तो प्राइसिंग का क्या होगा। दोनों चीज़ों पर जब एक CCI को सफाई मिल गई तब CCI ने इसको मंजूरी दे दी।
एक महत्वपूर्ण सवाल यहाँ पर ये बनता है कि हालाँकि अभी वो डील हो नहीं पाई है, अगर रिलायंस और डिज्नी एक साथ हो गए, अगर जी और सोनी एक साथ हो गए, तो आपको लगता है कि यहाँ पर भी एक ऐसी स्थिति हो जाएगी भविष्य के कुछ में जैसी स्थिति टेलीकॉम इंडस्ट्री के अंदर है कि छोटे प्लेयर्स के लिए सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा?
बिल्कुल, देखिए हर इंडस्ट्री में यही होता है, पहले बहुत छोटी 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 कंपनियां होती हैं, फिर कंसोलिडेट होकर कुछ रह जाता है। अब देखिए जो ये जो नई एंटिटी बन रही है रिलायंस और डिज्नी की लेकर 120 टीवी चैनल होंगे इनके पास एंटरटेनमेंट स्पोर्ट्स को मिलाकर, और 750 मिलियन यानी कि करीब 75 करोड़ रुपए लोगों की व्यू व्यूअरशिप इनके पास होगी। 40 परसेंट एडवर्टाइजमेंट मार्केट का शेयर केवल एक कंपनी के पास होगा। सौ रुपए जो पूरी दुनिया भारत में खर्च हो रहे हैं कंपनी के एडवर्टाइजमेंट पे, उसमें चालीस केवल एक ग्रुप के पास जाएगा। तो सीधी सी बात है कि बाजार में प्लेयर बड़े हो जाएंगे और छोटे छोटे जो कंपनियां हैं उनके लिए ये बाजार अच्छा नहीं रह जाएगा। कम से कम कंपटीशन कैसे करेंगे, जब प्राइसिंग पावर उनके पास होगी तो कंपटीशन कैसे होगी, और यही चिंताएं CCI को थी जिस वजह से इसको रोका गया था।
चलिए अब देखना ये क्या वाकई में जो आने वाले समय में कुछ है नई कंपनियां इस क्षेत्र में आने की हिम्मत करेंगी, क्योंकि काफ़ी बड़े-बड़े खिलाड़ी जो है, दिग्गज खिलाड़ी अब इस क्षेत्र में जो है उनका दबदबा होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन इन सब के बीच में श्रम और रोजगार मंत्रालय रोजगार से जुड़ी हुई इंसेंटिव स्कीम पर काम कर रहा है। स्कीम पर मजदूर संगठनों की राय जानने के लिए श्रम मंत्री मनसुख मंडाविया ने ट्रेड यूनियंस के साथ बैठक भी की है। इस बैठक में ईएलआई स्कीम को तैयार करने के लिए ट्रेड यूनियन से उनके सुझाव भी मांगे हैं। सरकार उद्योगों को अधिक रोजगार पैदा करने और युवाओं के लिए अधिक टिकाऊ नौकरियां सुनिश्चित करने के लिए इस योजना को तैयार कर रही है। रोजगार को लेकर के सरकार की बड़ी चिंताएं बनी हुई हैं और लगातार बहुत सारे कदम उठाए जा रहे हैं, लेकिन कितनों पर आपको लगता है कि ये जो है अमल हो पाएगा? और दूसरा, ये जो ईएलआई स्कीम है उसके बारे में थोड़ा बताइए।
जी देखिए, ईएलआई स्कीम बजट में घोषणा की गई थी, पंद्रह हज़ार रुपये की सब्सिडी देने की बात कही गई थी। अब राय ये ली जा रही है कि किस तरीके से इसको दिया जाए। अलग अलग यूनियन का अलग अलग कहना है। यूनियन एक तरफ ये कह रही है कि ठीक है, आप इस पूरे पंद्रह हज़ार को तीन किश्तों में दीजिए और जो एम्प्लॉय हैं उन तक पहुंचे, इसके लिए उनके पीएफ में या दूसरी चीज़ों में आप इसका हिस्सा दीजिए। यूनियन ने इस बात की भी चिंता जताई कि भाई आप ने जिस तरीके से कोविड में एक स्कीम लाए थे लेकिन उसको बहुत सफलता नहीं मिली थी, ये भी उसी गति ना चढ़े, तो आप ये मैकेनिज्म तैयार कीजिए, पूरी तरीके से रेगुलेट कीजिए जिससे ये सुनिश्चित हो सके कि अगर बजट से कोई पैसा आ रहा है तो वो एंड यूजर के अकाउंट तक पहुंचे। ऐसा ना हो ये केवल साइफन ऑफ हो कि ठीक है बजट से पैसा निकला कंपनियों की बैलेंस शीट में चला गया, लेकिन उसका हुआ क्या, एंड यूजर को कितना लाभ हुआ ये पता ना चले। तो ये अलग अलग चीज़ें हैं, इसके बाद ही ये तय होगा कि किस तरीके से ये स्कीम आगे बढ़ेगी।
जी, इस बीच मार्केट रेगुलेटर SEBI ने मर्चेंट बैंकर्स के लिए नियमों को कठोर बनाने का प्रस्ताव रखा है। SEBI ने मर्चेंट बैंकर्स के लिए पात्रता मानदंडों को कठोर बनाने और नेटवर्थ की सीमा को 10 गुना बढ़ा करके पाँच पचास करोड़ रुपए करने का सुझाव दिया है। इसके अलावा रेगुलेटर ने सुझाव दिया है कि मर्चेंट बैंकर्स SEBI के निर्देश के अलावा वैल्यूएशन नहीं करेंगे। ये जो ipo बाजार में जिस तरह की हलचल देखने को मिल रही है, क्या ये उन तमाम चीज़ों को देखते हुए ये फैसला लिया गया है? क्योंकि कुछ दिन पहले ही, मुझे लगता है दो चार महीने पहले SEBI की तरफ से टिप्पणी आई थी और बहुत सारे एक्सपर्ट भी कह रहे थे कि इतने सारे मर्चेंट बैंकर्स आ रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा कि आखिर में ये लोग कहाँ से आ रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों को रोकने के लिए क्या ये कदम उठाया गया है?
जी देखिए, merchant banker basically IPO market में सबसे ज़्यादा आप कहिए तो क्रूशियल होता है। मर्चेंट बैंकर एक तरीके से पूरी जिम्मेदारी लेता है किसी कंपनी के, ठीक है आपको बाजार से इतना पैसा उठाना है, हम आपको उठवा के देंगे। कंप्लाइंस करना, उनके डॉक्यूमेंट तैयार करना, उनके पेपर तैयार करना, SEBI को उनका प्रपोजल सौंपना, उसके बाद एंकर इन्वेस्टर जुटाना, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास पहुंचना, ये पूरा काम एक तरीके से मर्चेंट बैंकर का होता है। तो किसी कंपनी का ipo सफल होगा नहीं होगा, सब्सक्राइबर आएंगे नहीं आएंगे, उसके डॉक्यूमेंट सही है, वैल्यूएशन सही है, इस सब में मर्चेंट बैंकर बहुत अहम भूमिका निभाता है।
भूमिका में
अब अगर ipo मार्केट में इसका दूसरा पक्ष समझिए, अगर ipo मार्केट में कहीं कुछ भी गफलत है तो इसकी जिम्मेदारी भी एक तरीके से मर्चेंट बैंकर की बनती है। तो समझना यह होगा, SEBI ये चाहता है कि मर्चेंट बैंकर के एंड से अगर कहीं कोई इस तरीके की समस्या है तो वो ना आए, इसलिए वो मर्चेंट बैंकर के जो नियम हैं उनको और ज़्यादा सख्त करना, उनकी एसेट थोड़ी लिक्विडिटी ज़्यादा हो, उनका जो कैश फ्लो हो कंपनियों का वो बेटर हो, मर्चेंट बैंकर ऐसे हों जो स्थापित हों, जो किसी तरीके की गलत गतिविधियों में शामिल ना हो। मर्चेंट बैंकर कोई डायरेक्टर, कंपनी का मर्चेंट बैंकर का कोई डायरेक्टर या कोई सीनियर एग्जीक्यूटिव इशू करने वाली कंपनी में कोई हिस्सेदारी या हैसियत ना रखता हो, कोई हिस्सा ना रखता हो, ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी। और ये पूरी तरीके से जो कोशिश है वो ipo बाजार को ज़्यादा स्टेबलाइज, ज़्यादा पारदर्शी बनाने की है और मर्चेंट बैंकर इसका एक अहम हिस्सा है, इसीलिए उसके नियमों पर SEBI विस्तार से विचार कर रहा है।
तो ये मान के चलें कि जितनी तेज़ी के साथ मर्चेंट बैंकर्स निकल करके आ रहे थे, हर दूसरे दिन नया मर्चेंट बैंकर दिखाई दे रहा था ipo के अंदर, उनकी संख्या अब घटेगी कम से कम। जो अब जिस तरीके से अब 50 करोड़ रुपए कर दिया गया है तो संख्या बल में थोड़ी कमी होगी।
देखिए, संख्या घटना लाजमी है क्योंकि अगर नियम बड़े हो जाएंगे, तय हो जाएंगे, अब आप जैसे ही कैपिटल का स्थिति बढ़ा देंगे, कैपिटल इक्विटी रेशियो बढ़ा देंगे, तो सिंपल सी बात है जो छोटी कंपनियां हैं वो बैठ जाएंगी और जो निश्चित बड़े मर्चेंट बैंकर हैं उनको ही मौका मिलेगा।
मिलेगा। चलिए अब रुक कर लेते हैं आज की सबसे बड़ी खबर का। बाजार नियामक SEBI ने निवेशकों को ऐसी एसएमई कंपनियों के शेयरों से दूर रहने की सलाह दी है जो अपने परिचालन की झूठी तस्वीर पेश करके शेयर मूल्य में हेरफेर करती है। SEBI ने कहा है कि उसे ऐसा पता चला है कि लिस्टिंग के बाद कुछ एसएमई कंपनियां और उनके प्रमोटर्स ऐसी घोषणाएं कर रहे हैं जिससे उनके परिचालन की सकारात्मक छवि बनती है और निवेशक शेयर खरीदने के लिए आकर्षित होते हैं। और इसका सबसे बड़ा और ताज़ा उदाहरण रिसोर्सफुल ऑटोमोबाइल से जुड़ा हुआ है। 12 करोड़ के ipo पर 4800 करोड़ रुपए की बोली मिलने के बाद चर्चा में आई रिसोर्सफुल ऑटोमोबाइल के शेयरों की लिस्टिंग आज एकदम फ्लैट हुई। 117 रुपए पर लिस्ट होने के बाद शेयर पाँच फीसद लोअर सर्किट के साथ एक सौ ग्यारह रुपये पंद्रह पैसे पर आ गया। इससे आपको बता दें निवेशकों को पहले ही दिन नुकसान हो गया है। अब सवाल यहाँ पर ये निकल करके आ रहा है, ये पूरा मामला जो निकल करके आया और इससे पहले भी खबर भी हम इसी विषय पर बातचीत कर रहे थे ipo बाजार को लेकर के, SEBI जो है लगातार सख्त है और ये जो ताज़ा मामला है और इस पर हमने Money Central में बातचीत भी की थी शुभम जी, 12 करोड़ रुपए जुटाने की बात हुई थी और सीधे सीधे 4800 करोड़ से ज़्यादा, ये पूरा मामला एक तरीके का एक बड़ा स्कैम दिखाई दे रहा है, ऐसा लग रहा है।
बिल्कुल, देखिए अपनी ही दूसरी कंपनी के एम्प्लॉयज़ को बोल दिया कि आप बोलियां लगाइए, बोलियां इन्फ्लेट कर दी। दो शोरूम रखते हैं यामा के, इतनी तो यामा गाड़ी बनाने वाली कंपनी नहीं अगर सब्सक्राइब हो पाई होगी जितनी आपने केवल बाइक बेचकर उसको सब्सक्राइब कर, तो कुछ ना कुछ फिशी था, ये समझ में आ रहा था बोलियां देखकर। लेकिन उसके बाद जब ये सब चीज़ें सामने आई, बाजार में वही हुआ, औंधे मुंह गिरा स्टॉक, आते ही पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लग गया। अब इससे पहले भी एक कंपनी थी डीवर्क के जो जिसके प्रमोटर रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस में पकड़े गए थे कि आ, आप निका, पैसा निकाल कर दूसरी कंपनी में डाल दे रहे हैं या दूसरी कंपनी से पैसा इधर डाल दे रहे हैं, अपने रिश्तेदारों से पैसा लगवा दे रहे हैं, बोली इन्फ्लेट करा दे रहे हैं बाजार को ज़्यादा आकर्षित बनाने के लिए। तो ये समझने की ज़रूरत है कि इस तरीके की गतिविधियों से जो आम निवेशक है उनका भरोसा तो डोलता ही है, दूसरा नियामक पर, बाजार पर भी एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है कि अगर ये सब कुछ हो रहा है बाजार में तो इसको रोका कैसे जाए। SEBI ने अब यही कहा है कि ये चीज़ें जो हैं इसको इस पर रोक लगाई जाएगी और इस पर रोक लगाने के लिए SEBI अब ये जो पूरी पंप एंड प्राइस प्रैक्टिस है इसको रोकने पर विचार करेगी। इस पर कदम आगे आने वाले दिनों में आप उठाते देख सकते हैं। किसी स्टॉक की लिमिट तय कर दी जाएगी कि इससे ज़्यादा उस पर, हालांकि अभी भी सर्किट है, पाँच परसेंट पे ही सर्किट है, जबकि होता तो यह है कि अगर नॉर्मल मेन बोर्ड ipo है तो वो उस दिन किसी भी स्थिति तक जा सकता है। SME ipo पर यह सर्किट की लिमिट लगाई गई है। आप आने वाले दिनों में और कसे हुए और ज़्यादा टाइट यहाँ पर रेगुलेशन आते देख सकते हैं। SME ipo को बढ़ावा देने के लिए शुरुआत में निश्चित तौर पर जो रेगुलेशन थे उनमें थोड़ी ढील दी गई थी, लेकिन अब जिस तरीके की गतिविधियां यहाँ दिख रही हैं उसको देखते हुए लग रहा है कि SEBI आने वाले दिनों में इस पर सख्ती कर सकती है।
ये मान के चले कि आप आने वाले दिनों में हो सकता है कि रेगुलेशन काफ़ी हद तक मेन बोर्ड की तरह ही स्थिति होती है, क्योंकि लोगों ने बहुत बहुत ज़्यादा मिसयूज हो रहा है,
बिल्कुल मिसयूज हो रहा है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर मेन बोर्ड ipo जैसे ही कुछ नियम आएंगे, कायदे आएंगे, कानून आएंगे और उसके बाद प्रमोटर्स की जिम्मेदारी तय कर दी जाएगी कि ठीक है, आप अगर ला रहे हैं और अगर कहीं कुछ गफलत पाई जाती है आगे तो कंपनी पर इसका, या मर्चेंट बैंकर वाली जो खबर अभी हमने डिस्कस की, मर्चेंट बैंकर पर इसकी आ, इसकी जवाबदेही तय कर दी जाए।
तय कर दी जाएगी। और आप सभी दर्शकों को एक बार बता दें कि लगातार हम वाह क्या ipo के सेगमेंट में हम आपको लगातार अलर्ट कर रहे हैं कि SEBI, माफ़ कीजिएगा, SME ipo को लेकर के थोड़ा आप अलर्ट होकर पैसे लगाइए। बहुत लोग बहुत ज़्यादा उत्साह में अपनी पूंजी लगा रहे हैं, लेकिन वहाँ पे ट्रैप होने की संभावना है। जब तक आप पूरी तरीके से या तो डीआरएसपी ठीक से पढ़ें या फिर किसी अच्छे एक्सपर्ट्स की राय लें और उसके बाद ही कोई निर्णय लें कि आपको पैसे लगाने हैं कि नहीं लगाने। बहुत सारे ऐसे आईपीओज हैं जहां पर हम देखते हैं कि आपको शेयर अलॉट हो गए, लेकिन जब आप बेचने जाते हैं तो वॉल्यूम जो है वहां पर नहीं देखने को मिल रहा है। ये तमाम शिकायतें SME क्षेत्र से निकल के आ रही हैं और ज़्यादा सख्ती होने वाली है, तो अलर्ट होकर के अपना निवेश की रणनीति बनाएं। और बाकी और कुछ सलाह चाहिए तो वाह क्या ipo है सेगमेंट के साथ जुड़े रहिए। इस बीच telecom regulator trai spam calls और मैसेज को रोकने के लिए और कदम उठाने पर विचार कर रहा है। इसके तहत पर्सनल नंबर से किए जाने वाले स्पैम कॉल और मैसेज के लिए दंडात्मक शुल्क लगाने का प्रस्ताव रखा गया है। जनवरी मार्च 2024 के दौरान करीब 14 लाख सिम से प्रतिदिन 50 से 1000 कॉल किए गए हैं। trai के मुताबिक चार सिम से प्रतिदिन 1000 से ज़्यादा कॉल हो रही थी। trai का यह भी मानना है कि ये स्पैम कॉल करने वाले जो कि कमर्शियल कॉलिंग के लिए trai के नियमों का उल्लंघन करके प्राइवेट सिम का इस्तेमाल कर रहे थे। तमाम प्रयास किए गए लंबे समय से, लेकिन अभी तक इस पूरे मामले पर रोक लग नहीं पाई है। एक्शन लगातार हो रहे हैं। आ, क्या उम्मीद करें कब तक इनके ऊपर जो है सख्ती हो पाएगी?
आपको ध्यान होगा कल भी खबर में हम लोगों ने डिस्कस किया था तो ये कहा था कि भाई कागज पे लिखा कानून है, इसको ज़मीन पर जब उतर आए तब जानिए। और आपको याद होगा जब आखिरी शो हम लोगों ने किया था इस तरीके का, तब भी मैंने आपसे कहा था कि ठीक है, अगर कॉमर्शियल कॉल के लिए आप कोई नया नंबर लेकर आ जाएंगे तब तो बात अलग है, लेकिन जो पर्सनल नंबर से लोग कॉमर्शियल कॉल कर रहे हैं उनका क्या करेंगे। और आज वही बात सामने आ गई। आप सोचिए कि चौदह लाख सिम ऐसे हैं जिन्होंने सौ से पचास से एक हज़ार कॉल पर डे करे हैं। एक आम इंसान तो हज़ार लोगों को पूरे दिन में कैसे कॉल कर सकता है? ये सिंपल सी बात है, ऑटोमेट है, मशीन के द्वारा है, कंप्यूटर के द्वारा है, तभी ये कॉल संभव है। दूसरी तरफ आप देखिए तो करीब ऐसे चार लाख सिम पाए गए हैं जो पचास से ज़्यादा एसएमएस रोज कर रहे हैं। व्हाट्सएप है, टेलीग्राम है, Facebook है, इतने सारे ऑप्शंस होने के बाद भी अगर कोई ऐसे लोग हैं, चार लाख सिम ऐसे हैं जो पचास मैसेज से ज़्यादा पर डे कर रहे हैं, तो समझने की बात है कि एक ये अंधा कोना है, ये अंधेरे का कोना है जहां पर अभी trai को और सख्ती करनी होगी कि लोग पर्सनल नंबर को ही अगर कॉमर्शियल यूज में लगा देते हैं। समझने की ज़रूरत यह है, समझने की बात यह है कि अगर इन पर इनको ब्लॉक कर दिया गया, मान लीजिए साठ हज़ार सिम ब्लॉक कर दिए गए, लेकिन नए सिम आए ऐसे तो उन पर दंडात्मक कार्रवाई कैसे की जाएगी? जब तक यहाँ ये तय नहीं होगा तब तक मुझे लगता है कि इस तरीके की स्थिति खराब हो जाएगी। इसका हालांकि दूसरा पक्ष भी है। एक दूसरा पक्ष क्या है, अगर आप एक आम उपभोक्ता के हिसाब से सोचिए, अगर आप आम एक छोटे ट्रेडर के हिसाब से सोचिए, अगर कोई छोटी सी लोकल इकोनॉमी में अपना कोई काम करता है और उसकी जानकारी वो लोगों तक एसएमएस से पहुंचाता है, तो उसके लिए ये मुश्किल होगा कि जिस तरीके की कंप्लायंस कॉस्ट या जिस तरीके की white label marketing, white label listing आप कंटेंट की करवाना चाहते हैं, बड़ी कंपनियां तो ये कर लेंगी, बैंक कर लेंगे, बीएफएसआई कर लेगी, बड़े-बड़े जो दूसरी कंपनियां वो कर लेंगी, लेकिन छोटा ट्रेडर इसको कैसे करेगा, एक इसका भी जवाब trai को ढूंढना होगा।
लोगों तक पहुंचा रहा है, मतलब आसान नहीं है, मतलब कुल मिला जुला करके ये मान के चलेंगे बात।
बिल्कुल।
चलिए इस बीच कुछ और महत्वपूर्ण खबरों पर रुख कर लेते हैं फटाफट झटपट में। ग्यारह दशमलव छह लाख करोड़ रुपए की संपत्ति के साथ gautam adani और उनका परिवार हुरून इंडिया रिच लिस्ट में पहले स्थान पर पहुंच गया है। gautam adani ने संपत्ति के मामले से में mukesh ambani को फिर से पीछे छोड़ दिया है। हारून इंडिया रिच लिस्ट 2024 के मुताबिक भारत में पिछले साल हर पाँच दिन में एक नया अरबपति बना है। पिछले एक साल के दौरान भारत में अरबपतियों की संख्या में उनतीस फीसद की बढ़ोतरी हुई है। वहीं इस दौरान चीन में अरबपतियों की संख्या पच्चीस फीसद कम हुई है। रिजर्व बैंक ऑनलाइन और ऑफलाइन पेमेंट एग्रीगेटर के लिए लाइसेंसिंग प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करने की दिशा में काम कर रहा है। इसके लिए rbi एक समान लाइसेंस की योजना भी पेश करने जा रहा है। इसके तहत पेमेंट एग्रीगेटर्स को इंटीग्रेटेड लाइसेंस प्रदान किया जाएगा। इस बदलाव से ऑफलाइन ऑपरेशन के लिए अलग से आवेदन करने की जरूरत नहीं होगी। रिजर्व बैंक के एक वरिष्ठ अधिकारी के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय समावेशन को बढ़ाने के लिए रिजर्व बैंक मौजूदा पॉइंट ऑफ सेल मशीनों के साथ आधार सक्षम भुगतान प्रणाली यानी एईपीएस को एकीकृत करने की दिशा में भी काम कर रहा है। डॉलर इंडेक्स के मजबूत होने से क्रूड ऑयल पर दबाव देखा जा रहा है। डॉलर इंडेक्स मजबूत होकर के एक सौ एक दशमलव एक सात पाँच के स्तर पर कारोबार कर रहा है। वहीं डब्ल्यूटीआई क्रूड ऑयल का भाव गिरावट के साथ चौहत्तर डॉलर पर बैरल पर कारोबार कर रहा है। दूसरी ओर ब्रेंट क्रूड आधा फीसद कमजोरी के साथ अठहत्तर दशमलव दो दो डॉलर प्रति बैरल पर कारोबार कर रहा है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण खबरें थी। किसी पर टिप्पणी आपकी?
टिप्पणी करने की जगह मैं एक खबर और जोड़ना चाहूंगा। रिलायंस की एजीएम में बोनस शेयर की घोषणा की गई है।
ओ।
रिलायंस के लोगों को एक के बदले एक शेयर मिलेगा। हालांकि पाँच सितंबर को होने वाली बोर्ड बैठक में, निवेशकों की बैठक में इस पर मंजूरी ली जाएगी, लेकिन मंजूरी के आप मानिए अगर ऐलान कर दिया गया एजीएम में तो ये बोनस शेयर मिलेगा। ये मुझे लगता है कि एक बड़ी खबर है जिस पर हमें ध्यान रखना चाहिए। पैंतीस लाख से ज़्यादा शेयर होल्डर्स हैं कंपनी के पास, उनको दिया जाएगा। इसके अलावा जियो बीपी के पास जो टोटल वो हैं, आउटलेट हैं या जितना भी फाइबर का काम हो चुका है, इस पर भी काफ़ी सारी बातें कही गई हैं एजीएम में। रिटेल बिजनेस को दुगना करने का लक्ष्य रखा गया है। तो ये दिखाता है कि रिलायंस आगे आने वाले दिनों में जो कैश एंड कैरी बिजनेस है या इस तरीके के बिजनेसेस है, इनमें कुछ नया वो कर सकता है। ये बताया गया कि 2024 में 1840 नए स्टोर खुले हैं। ये एक बड़ी खबर मुझे लगता है कि एजीएम से जो आ रही है, जियो होम के लिए नए फीचर्स का ऐलान हुआ है और इस तरीके से कंपनी ने अपने सारे कारोबारों की जानकारी जुटाई है। एजीएम पे हम विस्तार से भी चर्चा करेंगे, लेकिन हाँ झटपट था तो आपको बता दिया कि बोनस शेयर की घोषणा रिलायंस की ओर से कर दी गई।
चलिए, तो रिलायंस के शेयर धारकों के लिए अच्छी खबर, डेढ़ परसेंट ऊपर बंद हुआ रिलायंस इंडस्ट्रीज का शेयर गुरुवार को कारोबारी सत्र के दौरान। रिलायंस से जुड़ी बाकी जो कंपनियां थी उनमें भी आज अच्छी मजबूती देखने को मिली है। खबर भी हमने आपको बताई दी और जिसमें कि चलते आज हम नेटवर्क एटीन, टीवी टीन ब्रॉडकास्ट, इन तमाम शेयरों में काफ़ी अच्छा छः से सात परसेंट की तेज़ी देखने को मिलती हुई दिखाई दी। और अब जो बोनस की खबर बताई वो काफ़ी बड़ी खबर है और शुक्रवार के कारोबारी सत्र में यहाँ पर काफ़ी हलचल देखने को मिलेगी। तो बीच बाजार और हेलो Money9 में इसका और ज़्यादा विश्लेषण हम जो है शुक्रवार को करते हुए दिखाई देंगे अपने तमाम एक्सपर्ट के साथ। तो Money9 के साथ आप लगातार बने रहिए। और सोम जी, आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आपका तमाम खबरों का विश्लेषण करने के लिए और बताने के लिए उन खबरों का क्या कुछ असर देखने को मिला।
शुक्रिया।
तो चलिए आज के कार्यक्रम को यहीं पर समाप्त करते हैं और लगातार आप Money9 के साथ बने रहिए। मुझे इजाज़त दीजिए और लगातार प्रसन्न रहिए, अपनी जेब का ख्याल रखिए। नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।